दोस्तों, आज हम बात करेंगे एसबीएल की livt के बारे में, या फिर आप इसे SBL liver tonic भी बोल सकते हैं, जो कि वर्क करता है हमारे लीवर के ऊपर। तो फिर आइए जानते हैं कि क्या है इसकी खास बात, इसके फायदे क्या हैं, रिजल्ट क्या है, कैसे आपको इसे यूज करना है, कौन-कौन इसे ले सकता है, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको दूंगा, तो इसीलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। दोस्तों देखिए, सबसे पहले जल्दी से मैं आपको ये बता दूं कि ये तीन वेरिएंट में अवेलेबल है, 115 एम एल, 180 एम एल और 500 एम एल। और ये आपको जो भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहां से आपको ये अवेलेबल हो जाएगी, या फिर मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन लिंक दे दूंगा, जिसके जरिए आप इसे घर बैठे-बैठे भी मंगा सकते हैं और आप इसके प्राइस के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए फिर अब बात करते हैं कि किन कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल है वो कर सकते हैं, इसके फायदे क्या हैं। तो देखिए, ये जो है लीवर से जुड़ी किसी भी प्रॉब्लम के लिए, किसी भी बीमारी के लिए काफी यूजफुल मेडिसिन है। जैसे कि देखिए, कई लोगों को भूख बहुत कम लगती है, खाने की इच्छा सी नहीं करती, लीवर में अगर प्रॉब्लम होती है, लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा है, लीवर कमजोर होता है, तो उनको जो है भूख कम लगती है, तो उस कंडीशन में ये सिरप जो है काफी बढ़िया रहती है। और देखिए, लीवर के फंक्शन को बढ़िया करने में और उनको हेल्दी बनाने में ये बहुत ही बढ़िया काम करती है। इसके अलावा देखिए, अगर किसी को jaundice की शिकायत है, पीलिया की अगर किसी को शिकायत है, या फिर किसी को हेपेटाइटिस की प्रॉब्लम है, या लीवर में इन्फेक्शन है, या अल्कोहल के कारण लीवर कमजोर हो गया है, या फिर किसी को fatty liver की शिकायत है, तो उस कंडीशन में जो है ये काफी फायदेमंद होता है। इसके अलावा देखिए, इंडाइजेशन यानी अपच की समस्या रहती है, खाना ठीक ढंग से डाइजेस्ट है वो नहीं होता, पेट में भारीपन सा महसूस होता है, गैस बनती हो, डकारें आती हो, या फिर आपको बार-बार लूज मोशन होते हैं, बार-बार आपको जाना पड़ता है, लूज मोशन आपको हो जाते हैं, या फिर इसके अलावा अगर आपको अपर एब्डोमिनल में पेन होता है, यानी कि जो पेट होता है उसके ऊपरी हिस्से में, तो उसमें भी जो है इसका फायदा देखने को मिलता है। और देखिए, अगर आपको vomiting होती है, उल्टी वगैरह आती है, nausea टाइप लगता है, उल्टी जैसा लगता है, कभी भी vomiting हो जाती है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्यों vomiting हो रही है, कभी भी हो जाती है, तो उस कंडीशन में भी ये फायदेमंद रहती है। इसके अलावा टॉक्सिन वगैरह जो लीवर में होते हैं, टॉक्सिन को हटाने का काम भी करता है। यानी ओवरऑल बात करूं livt की, तो ये एक प्रकार से liver tonic है। ये लीवर की हेल्थ को इंप्रूव करने में मदद करता है। लीवर से जुड़ी किसी भी बीमारी में काम आती है। लीवर के लिए काफी फायदेमंद सिरप है। दोस्तों, अगर बात करें कि आपको इसे कैसे लेना होता है, तो देखिए आप जो है 10 एम एल एक दिन में 3 बार तक है वो ले सकते हैं। और देखिए, इसे आपको खाना खाने के लगभग आधे घंटे बाद है वो लेना होता है।
दोस्तों, अगर बात करें बच्चों की तो बच्चों को जो है पाँच एमएल देना है दिन में तीन बार तक। दोस्तों देखिए, डिपेंड करता है कि प्रॉब्लम कैसी है। अगर प्रॉब्लम है वो ज़्यादा नहीं है तो इसे दिन में दो बार तक भी ले सकते हैं। देखिए, डिपेंड करता है कि प्रॉब्लम कैसी है, प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग ही डोज डिसाइड होते हैं। देखिए, जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे इसे ना ले बिना डॉक्टर के सलाह करे बिना, क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन लेना है वो सही नहीं होता, तो इसीलिए इस बारे में आप पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं। हालांकि इसका ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। दोस्तों, अगर बात करें रिजल्ट की तो इसके अच्छे खासे रिजल्ट के लिए आप इसे एक से तीन महीना तक लेके देख सकते हैं। दोस्तों, लास्ट में इतना मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा कि अगर आप ये livt लेते हो तो आपको अपने खाने पर भी विशेष ध्यान देना है। देखिए, आपको जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना, मैदे से बनी हुई चीज़ें, अल्कोहल, इन सब चीज़ों का सेवन है वो नहीं करना है। हेल्दी फूड लीजिए और टाइम पे खाइए, टाइम पे सोइए, दिन भर सही मात्रा में पानी जरूर पीजिए, सुबह एक्सरसाइज जरूर करिए, जिससे आपका शरीर जो है वो काफ़ी स्वस्थ बने रहेगा और आप इस livt के और भी भरपूर फायदे हैं वो ले पाएंगे। तो दोस्तों, ये थी livt के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए, अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो livt को लेकर तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.